नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है MSSSE notes में दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं संस्कित में पशुओं के नाम पुस्पों के नाम तथा सरीर के अंगों के नाम दोस्तों आप संस्कित का कोई भी एक्जाम देते हैं उसमें आप देखते हैं कि पस्वो के नाम, पुस्पो के नाम, तथा सरीर के अंगो के नाम भी पूछा जाता है, आपको या तो हिंदी में बता देगा, गिरगिट को जैसे गिरगिट का दे दिया, बताई संस्कित में नाम क्या है, तो अनेक प्रकार की चीजे हैं, तो इसे के बारे में हम आज इस वीडियो पर आप नए हैं, तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे, और साथ जाथ बगल में बैल आइकन दिख रहा होगा, उससे प्रेस कर लीजे, जिससे में अपना जो भी नेक्स वीडियो डालते हैं, वो आप तक नोडिफिकेशन के मादम से पहुँच कहते हैं तो ऊट को कहते हैं उस्ट्रह, क्रियमेलकह, ठीक, ये दो नाम होते हैं इसके अगला है और इसको एक नाम और जाना जाता है उध बिलाओ, ठीक उध बिलाओ के नाम से भी जाना जाता। अगला है कच्छुआ, कच्छुआ को संस्कित में क्या कहते हैं, कच्छपः, केकड़ा को संस्कित में क्या कहते हैं, करकटः या कुलीरः, दो नाम है इसके केकड़ागे, अगला कुत्ता, कुत्ता को क्या कहते हैं दोस्तों, संस्कित में स्वानः, कुकुरः और कॉलेकः ये होते हैं, और एक होता है सारमेय, चार नाम है इसके, अगला है कुतिया, कुतिया को देखिए संस्कित में क्या कहा जाता है, शरमा, सुनी, दो नाम है इसके, अगला कंगारू, कंगारू क्या कहा जाएगा, कंगारू हूँ, इसका आसानिस में सिव अहा की मात्रा लग कनड़ जलो का ये कनखजुरा का संस्कित नाम है नेक्स्ट है खरगोष खरगोष को संस्कित में क्या कहते है शशकह याद रखेगा इसको अगला गाय गाय को संस्कित में क्या कहते है गो और धेनू ये क्या है संस्कित नाम है अगला गेंडा गेंडा को क्या कहते हैं खटगी, खटगी जो था ये गेंडा का संस्कीत रूप है, अगला गीदर, गीदर यानी सियार, सियार को संस्कीत में कहा जाता है श्रिगाल या गोमायू, ठिक, अगला गिलहरी, गिलहरी क्या है, गिलहरी को क्या कहते हैं, चिक्रोड़, ठिक, नेक् आप लोग को करना क्या है पूरा इस वीडियो को सुरु सिलाज तक देखेगा क्योंकि इन्हीं में से कोशन बनेंगे इसके बाहर कि आपके संस्कित से अगर पूछा गया नाम बहुत मुश्किल है आप अगर इतना याद कर लेते हो आपके लिए बहुत हो जाएगा इसलिए अब इतने सारे जो है नाम याद कर लीजेगा संस्कित के देखे अब अगला है बिल्ली बिल्ली को क्या कहा जाता है मार जारह या बिडालह अगला भालू भालू का होता है भलू का ठीक इसका संस्कित नाम भलू का होता है तीसरा भैस भैस को संस्कित में क्या कहता है महीश अगला बेडिया का क्या होता है इसका संस्कित नाम ब्रीक होता है फिर तीसरा है भेड अगला है भेड़ देखिये भेड को क्या कैते हैं मेशा नाभह। तूला लूता ठीक है तीन नाम इसके दिये हुए हैं मकडी के अगला मगरमच मगरमच को संस्कित में क्या का जाता है मकरह और नकरह ये नाम है मचली का क्या होगा मचली का होता है मच्या मीनह और जहसा तीन नाम इसके भी हैं संस्कित के मचली के अगला है मेढग मेढग को क् क्या कहते हैं लोमशह लोमशह जो है यह लोमणी का नाम है अगला है शेर शेर को संस्कित में सिंग केसरिन मिलगेंद और हरी हरी ही जो होता है यह क्या होता है सिंग का संस्कित नाम है अगला है सुवर सुवर का क्या होता है दोस्तों शुकरा होता है वराह यह दो नाम है संस्कित में हस्ती कहते हैं करी कहते हैं गजह कहते हैं गजह सबसे ज़्यादा पूछा जाता है अगला है हीरन हीरन को संस्कित में क्या कहते हैं मरीगा है यह तो आप लोग को यादगी होगा हीरन जो होता है मरीगा नाम इसका अगला है अब हम बात करेंगे संस्कित में पूल होता है इसको संस्कित में क्या कहते है काड़ी का रहा अगला कमल कमल क्या होता है इसका देखिए संस्कित नाम क्या होता है इंदी वरम अगला है कमल जो देखिए एक कमल नीला होता है एक स्वेथ होता एक लाल होता है ना नीला कमल जो होता है उसका नाम इंदी वरम इसी तरह से आगर exam इसको फसाना होता है तो इसी तरह IQ पूछ्छ लेगा अपको कमल suppose कमल को क्या कहते हैं नीला कमल को राल कमल को याद रखी गाँ अगला है कुमद्नी कुमद्नी का क्या होता देखिए कुमद्न को मिद्नी कुंद का क्या होता है कुंदम अगला है केवडा केवडा का संस्कित नाम क्या होता है केतकी है ना केतकी होता है अगला गुलाब गुलाब को संस्कित में क्या कहते है दोस्तों पाटलम ठीक गुलाब को पाटलम कहते है गेंदा का संस्कित नाम क्या है गेंदा का है अस्थल प चमेली होता है इसका और जवा पुस्प एक होता है से जपा पुस्प भी कहते हैं संस्कित में अगला है जुही जुही का ये भी एक पुस्प होता है इसको संस्कित में क्या कहते है यूथिका यूथिका इसको कहा जाता है फिर अगला है दूपहरिया दूपहरिया भी एक तर आपने टॉपिक ह लाग हमारा टॉपिक यह है कि संस्कृत में सरी के अंगो के नाम अब आपके संस्कृत में शरीर के नाम पूछेस संस्कित में घृत जानते हैं श्रंस्कृत में क्या HELता है बहुत मुष्पिल हो जाती कि podem का magg लीजें बाल को जैसे संस्कृत बाल का नाम है, नेक्स्ट है मस्तक, मस्तक का संस्कित नाम ललाटम होता है, अगला भावे, जो भावे होती आपकी आईबरो, उसको संस्कित में भुरू कहते हैं, नेक्स्ट पलक, पलक जो होता है, इसको पच्छम कहते हैं, नेक्स्ट पुतली, पुतली को क्या कहा जाता है, कनी नीका पुतली का संस्कित नाम है अगला नाक नाक तो आप लोग जानते ही है नासिका होती है नेक्स्ट है उपरी ओठ उपरी ओठ का क्या होता है ओष्ठ ओष्ठ इसको आप लोग जानते ही है निचले ओठ को क्या कहते है जो देखे ओट का भी उपर का होता है एक नीचे का तो नीचे वाले को अधरम कहते हैं अगला ठुड़ी ठिक आप यूट के नीचे का हिस्सा उसको कहते हैं चिबूकम अगला गाल गाल को संस्कित में कपोलम कहा जाता है फिर गला गला को क्या कहते हैं कंठा फिर डाड़ी डाड़ी को क्या कहा जाता है मूच श्रमूच रव ठिक मूच यास मिस्रू फिर नेक्स्ट है मुख मुख क्या होता है मुख हम होता है तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लागा आप हमें कमेंट में जरू बताइएगा हम आपके लिए इससर अगे वीडियो और भी त्यार करके लाएंगे आपको क्या करना है हमाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है साथ-साथ बेल आइकन प्रस कर लीजे जिसे में अपना जो भी नेक्स वीडियो डालते हैं वो आप तक नोटिफिकेशन के मादिम से पहुंच जाएगा तो मिलते हैं दोस्तों आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार